जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, JOB U WANT के इस नई वीडियो में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं झारखंड एसएससी की तरफ से अलग अलग पोस्ट पर यहां पर पोस्ट रिक्वायरमेंट निकल के आ रहा है। दोस्तों नंबर ऑफ वैकेंसियाँ जो है अलग अलग डिपार्टमेंट के अंदर अलग अलग पोस्ट पर निकल के आ रहा है दोस्तों। तो इससे रिलेटेड हम यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कौन कौन आवेदन कर सकते हैं, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है और किस तरीके से आवेदन होगा दोस्तों, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा दोस्तों और कंप्लीट वीडियो को देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल जाए और अगर आप एलिजिबल कैंडिडेट है तो आवेदन कर सके दोस्तों। इसके अंदर जो है हम सारा कुछ डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूँ, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों शॉर्ट में मैं सारी गवर्नमेंट जॉब की इन्फॉर्मेशन जो है देता हूँ दोस्तों और कंप्लीट जानकारी यहाँ पर मिलती है। तो दोस्तों बिना समय गवाए हम चलते वीडियो में आगे की ओर। दोस्तों यहाँ पर जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से यहाँ जो वैकेंसियाँ निकल के आ रही है लगभग ये जो है नौ सौ छप्पन पोस्ट पर ये वैकेंसी है दोस्तों। सबसे पहले इसके एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो यहाँ पर सौ रुपया चार्ज देकर आप आवेदन कर सकते हैं। सिर्फ S C S T candidate वाले जो हैं उनको पचास रुपये चार्ज देना होगा। फॉर्म फी को दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से पे करना होगा। इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं, पंद्रह जनवरी से इसका आवेदन होना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों ग्यारह बजे से, और आप चौदह फरवरी तक आसानी से आवेदन कर सकते हैं। सोलह फरवरी तक दोस्तों आप इसका फॉर्म फी जमा कर सकते हैं। अठारह तारीख तक दोस्तों आप फोटो सिग्नेचर को अपलोड करके फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं और अगर कोई एरर है तो आप उसका करेक्शन यहाँ पर इक्कीस फरवरी तक कर सकते हैं। एज लिमिट की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो अगर आप एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक ये मिनिमम मान्य होगा दोस्तों। अगर आप मिनिमम इक्कीस साल के हैं तो आवेदन कर सकते हैं। मैक्सिमम your candidate के लिए पैंतीस साल, O B C B C mail के लिए सैंतीस साल और आपका maximum your O B C B C female के लिए दोस्तों अड़तीस साल है। S C S T candidate के लिए चालीस साल यहाँ पर जो है मैक्सिमम एज लिमिट रखा गया है। इसके अंदर जो और एज रिलैक्सेशन के रूल के अकॉर्डिंग आपको और भी डिस्क्राइब किया हुआ पी डी एफ में दोस्तों। क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो किसी भी डिसिप्लिन से आपने डिग्री ग्रेजुएशन पास किया हुआ है तो आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। वैकेंसी डिटेल में यहाँ पर जो है किस किस पोस्ट पर कितना नंबर ऑफ वैकेंसियाँ निकल के आ रहा है वो सारा कुछ अपडेट है। ये जो है आपका असिस्टेंट ब्रांच ऑफिसर का पोस्ट है जिसके लिए तीन सौ चौरासी पोस्ट है दोस्तों। जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट का पोस्ट है जिसके लिए तीन सौ बाईस पोस्ट है। ब्लॉक सप्लाई ऑफिसर का पोस्ट है जिसके लिए दोस्तों दो सौ पैंतालीस पोस्ट है। प्लानिंग असिस्टेंट के लिए पाँच पोस्ट है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जैसे ही अपडेट होगा आपको दे दिया जाएगा दोस्तों। वहाँ से आप जो है आसानी से लिंक पर क्लिक करके इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जैसे ही फॉर्म फिल होना स्टार्ट होगा दोस्तों, हम जो है एक प्रॉपर वीडियो बनाएंगे स्टेप बाय स्टेप और आपको सारी जानकारी देंगे कि फॉर्म को कैसे फिल करना है। उसके लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना होगा ताकि जब भी इस चैनल पर कोई भी अपडेट आए आप तक आसानी से पहुंच जाए। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। मिलते हैं किसी अगले वीडियो के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।